आज हम बनाएंगे आलू और पालक की बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में लगभग तीन से चार टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल जैसे अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा और सात से आठ कटे लहसुन की कलियां ऐड कर दे और इसे अच्छे से सौते कर ले। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने छोटे टुकड़ों में कट किया है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर ले। प्याज को हम सिर्फ एक मिनट तक ही चलाएंगे, हमें इसका गोल्डन कलर नहीं करना है। तो इसे कंटिन्यू चलाते रहे एक मिनट के लिए। जैसे ही एक मिनट हो जाएगी फिर हम इसमें ऐड करेंगे आलू। यहाँ पर मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, इनको मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। आपको जैसा अच्छा लगे आप उस शेप में इन्हें कट कर ले। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू को हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे। मैं इसे बिना कवर किए कुक कर रही हूँ। अगर आप इसे कवर करके कुक करना चाहते हैं तो इसको बीच-बीच में ज़रूर से चलाते रहिएगा, नहीं तो आलू तली में लग जाएंगे। मैं इसको बिना कवर किए तीन से चार मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक कर लूँगी ताकि आलू अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तीन से चार मिनट बाद आप देखेंगे कि आलू हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। में मैंने ऐड किए हैं दो छोटे साइज़ के टमाटर। अगर आपके पास बड़े साइज़ का टमाटर हो तो आप उसे ऐड कर लें। और साथ ही में हम मसाले भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी इसे ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर का ऐड करेंगे, एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर जाएगा और टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक डाल दें और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मसालों को मैंने आलू में अच्छे से कोट कर लिया है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले जले ना। तो बिल्कुल ज़रा सा मैंने इसमें पानी डाल दिया है। इसे एक बार फिर से चलाएंगे। मैंने इसे फिर से मिक्स कर लिया है। अब इसे कवर करके हम लगभग दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे ताकि मसाले अच्छे से कुक हो जाए और साथ ही में आलू भी हमारे पक जाएंगे। तो दो मिनट बाद इसे चेक करेंगे, मसाले अच्छे से कुक हो गए हैं। मसालों से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और आलू भी हल्के से क्रंची हैं। अभी हमें इसे और कुक करना है। अब इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे पालक। यहाँ पर मैंने एक बंचेस पालक लिया था। इसको अच्छे से धो लेने के बाद में इसको कट कर लिया है और इसे डालने के बाद में हमें इसे बिल्कुल नहीं चलाना है, बस इसको ऐसे ही कवर कर देंगे। इससे है ना आलू बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो दो मिनट बाद इसे चेक करेंगे और आप देख सकते हैं पालक ने भी अपना पानी रिलीज़ किया है। इसी पानी से जो आलू हैं वो अच्छे से गल जाते हैं।
और इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे एक मिनट के लिए चला लेंगे।
तो जब भी आप aloo palak की sabji बनाएं तो palak को लास्ट में ही ऐड करें दो से तीन मिनट के लिए। ऐसा करने से क्या होता है, आप जो palak है वो aloo में घुलते नहीं हैं, और नहीं तो आप पहले ऐड कर देते हैं तो palak घुल जाते हैं, सिर्फ उसमें आलूओं का ही टेस्ट आता है। तो देखिए एक मिनट बाद आप देखेंगे कि sabji अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। अब गैस का फ्लेम आप बंद कर दें। आप इसको गर्मा गर्म सर्व करें पूरी, चपाती या पराठे के साथ में। आपको मेरी recipe कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and subscribe to my channel.